नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर आपका स्वागत है। जो व्यक्ति बुढ़ापे तक स्वस्थ और हट्टा-कट्टा रहना चाहता है और वो चाहता है कि उसको मधुमेह, डायबिटीज, रक्तचाप, हृदय रोग, ज्वाइंट पेन जैसी बीमारियां ना लगें, उसको एक चीज को रोजाना सेवन करना चाहिए। अगर आप इस चीज को रोजाना सेवन करेंगे तो आपको बुढ़ापे तक मधुमेह नहीं होगी, ब्लड प्रेशर की कोई दिक्कत नहीं होगी, हृदय रोग नहीं होंगे, ज्वाइंट पेन जैसी बीमारियां नहीं होंगी। उसको बोलते हैं मेथी दाना। मेथी दाना हम दाल, कढ़ी, सब्जी आदि में स्वाद के लिए प्रयोग करते हैं, लेकिन ये महक तो बढ़ाता है और स्वाद तो बढ़ाता है भोजन की, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफी लाभदायक है, जो हमारी सेहत को बनाता है। अगर मेथी दाना अंकुरित कर कर खाया जा सकता है तो आप खाएं, आपकी जिंदगी के मायनों को मेथी दाना बदल देगा, जिससे आपकी लंबी आयु होगी और आप स्वस्थ होंगे। जिसकी जितनी उम्र है उतने दाने ही मेथी के उसको चबाकर खाने चाहिए, रोज सुबह खाली पेट या शाम को पानी की सहायता से। अगर आपको चबाने में दिक्कत हो रही है तो आप पानी की सहायता से उनको निगल जाएं। ऐसा करने से व्यक्ति सदैव निरोगी रहेगा, चुस्त बनाए रहेगा। मधुमेह, जोड़ों का दर्द, सूजन, बलगम वाली बीमारियां, अपच, अनेकों बीमारियों से मेथी दाना बचाव करता है। वृद्धावस्था में जो बीमारियां आती हैं, जिस तरह साइटिका, घुटनों का दर्द, हाथ पैरों का सूना पड़ जाना, मांसपेशियों में खिंचाव होना, भूख ना लगना, बार बार पेशाब आना, चक्कर आना, ये बीमारियां आपके पास बिल्कुल नहीं फटकेंगी अगर आप मेथी दाने का लगातार प्रयोग कर रहे हैं तो। आपके चेहरे पर कांति बनी रहेगी। मेथी दाने का प्रयोग अलग-अलग बीमारियों में किया जाता है और अलग-अलग तरीके से किया जाता है, जैसे कि मेथी दाना भिगोकर उसका प्रयोग करना या उसका पानी पीना, या मेथी दाने को घोटकर पानी पीना, या अंकुरित कर कर चबाना, या उसका रस निकाल कर पीना, उसे उबाल कर पीना, या सब्जी बनाकर खाना, या खिचड़ी या कढ़ी में पकाते समय डालकर सेवन करना। साबुत मेथी दाना सुबह चबाकर खाना चाहिए, रात्रि में पानी संग निगलना चाहिए। भूनकर या दलिए के रूप में या चूर्ण बनाकर ताजे पानी के साथ इसकी फक्की लेनी चाहिए। मेथी दाना के लड्डू बनाकर खाने चाहिए और सबसे अच्छा तरीका है कि उसका काढ़ा या चाय बनाकर पीनी चाहिए। मेथी दाने के कई गुण हैं। सबसे पहले डायबिटीज यानी कि मधुमेह को कंट्रोल में करता है। इसके खाने से पेशाब में शुगर की मात्रा कम हो जाती है। इसके अंदर मौजूद फाइबर के कारण इंसुलिन पर मेथी दाने का उपयोग करने पर प्रभाव पड़ता है और डायबिटीज के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण करता है मेथी दाना। मेथी दाना खाने से शरीर में कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित रहता है। मेथी दाने के अंदर मौजूद फाइबर है जो रक्त के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम करने में मदद करता है और इसका लगातार सेवन करने से रक्त में क्लॉट बनने की संभावनाएं कम होती हैं और कोलेस्ट्रॉल को ये बढ़ने नहीं देता। पाचन तंत्र। मेथी दाना खाने से पाचन तंत्र दुरुस्त रहता है। इससे पेट, आंतों की जलन व सूजन आदि में आराम मिलता है। इसका नियमित रूप से सेवन करने से पेट और आंतों के अल्सर को आराम मिलता है। इसमें पाए जाने वाले घुलनशील फाइबर से कब्ज भी मिटती है और कब्ज के लिए भी ये मेथी दाना बहुत ही सहायक है। आंतों के कैंसर का बचाव। मेथी में डीओसिजिन नामक तत्व पाया जाता है, जो आंतों के कैंसर से बचाव करने में सक्षम होता है। अगर इसका हम लगातार प्रयोग करेंगे तो आंतों की कैंसर जैसी समस्याएं हमें नहीं होंगी। मोटापे को कम करता है। आयुर्वेदिक और औषधीय गुणों से भरपूर है। मेथी के अंदर फाइबर होता है, जो केवल हमारा कब्ज की समस्या को दूर नहीं करता, बल्कि इसके दाने चबाने से एक्स्ट्रा कैलोरी भी बर्न होती है। इसके अलावा अपने वजन कम करने के लिए सुबह सुबह दो गिलास मेथी दाना पानी पीना चाहिए। इसके लिए आपको मेथी को पानी में रात भर भिगोकर रखना होगा और सुबह छानकर उस पानी को पीना होगा। बदलती खान पान की आदतों और दौड़ भाग की जिंदगी से, प्रदूषित पानी पीने से, प्रदूषण की वजह से किडनी की बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। अगर ऐसे में आप मेथी दानों का प्रयोग करेंगे तो ये किडनी को स्वस्थ रखने के लिए एक गुणकारी खाद्य पदार्थ है। ये पथरी में भी लाभकारी जड़ी बूटी के रूप में काम करता है। जोड़ों का दर्द। मेथी दाने को बारीक पीस लें। एक चम्मच मेथी दाना प्रातः ताजे जल के साथ लें। इससे घुटनों के दर्द में आराम मिलता है। चेहरे को सुंदर बनाएं। अपने चेहरे को सुंदर बनाने के लिए बहुत चीज करते होंगे, लेकिन एक बार मेथी दाने को प्रयोग में लाइए। इसका फायदा ये होगा, आपके शरीर में फ्री रेडिकल्स बाहर निकलते हैं, जिससे झुर्रियां, फाइन लाइंस, काले घेरे और इन्फेक्शन जैसी गंभीर फेशियल प्रॉब्लम से निजात मिलती है। मेथी दानों में एक और फायदा होता है, चेहरे पे ग्लो आता है, बल्कि चेहरे के काले घेरे, सन से डैमेज स्किन भी हट जाती है। बुखार को भी दूर किया जा सकता है मेथी दानों से। इसके लिए मेथी के दानों को एक छोटे चम्मच नींबू रस में और शहद के साथ खाएं, इससे आपका बुखार भी दूर हो जाएगा। पाचन संबंधी समस्याओं को भी दूर करता है मेथी दाना। मेथी दाना रामबाण काम करता है, जिससे आपके पेट की दर्द जलन दूर होती है और इससे पाचन भी दुरुस्त होगा और ये आपके लिए लाभदायक होगा। डायबिटीज रोगियों के लिए आज के समय में डायबिटीज रोगियों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे में घरेलू उपचार की तरफ लोगों का ध्यान जा रहा है। मेथी में ऐसे कई गुण मौजूद हैं जो मधुमेह के रोगियों के लिए राहत देने वाला काम करती हैं। इसके अंदर जो मौजूद तत्व होते हैं वो इंसुलिन के स्राव को बढ़ाते हैं और शरीर के ब्लड शुगर का लेवल कम करते हैं। मेथी दाने के पाउडर की फक्की लेने के बजाय इसको रात को एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें और सुबह मेथी को चुबा चुबा कर खा लें और ऊपर से जो पानी आपने इसके लिए यूज किया है इसको पी लें। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।